Hello everyone, this is Ankita and welcome to Techno Lore. So एक बार फिर से जुड़ चुके हैं हम आप सभी के साथ। और देखिए आज की इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे जो आपकी यहाँ पर लिस्ट आई है, यानी कि आपकी जो वैकेंट लिस्ट है, जितने भी आपके एन एस टी आईज़ हैं वहाँ पर कितनी सीट्स आपकी खाली हैं या फिर आपकी कैटेगरी की कितनी सीट्स अभी भी वहाँ पर रह गई हैं आपके ट्रेड की, तो इन सारी चीज़ों को हम डिस्कस करेंगे। और जो आपका ये पीडीएफ है वो आपका ऑलरेडी टेलीग्राम ग्रुप पर है, तो अभी तक आप ज्वाइन नहीं किए हैं तो नीचे आपका कमेंट सेक्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, साथ के साथ आपका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आपको लिंक वहाँ पर मिल जाएगा, आप उससे जुड़ सकते हैं। और जितना भी डिस्कशन है, बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं आपके, तो वहाँ पर क्या है कि आप आपस में डिस्कस कर सकते हो, जो भी आपके प्रॉब्लम हो, जो भी आपके क्वेश्चंस हो, वो आप वहाँ पर पूछ सकते हैं। अगर आपको क्या है कि ग्रुप डिस्कशन नहीं करना तो आप इंस्टाग्राम आईडी के साथ मुझसे जुड़ सकते हैं, वहाँ पर अपने भी जो भी क्वेश्चंस हैं आपके आप उसे वहाँ पर पूछ सकते हैं। और मैं कोशिश करूँगी कि आपके जितने भी क्वेश्चंस होते हैं उनके वहाँ पर रिप्लाई कर पाऊँ। क्लियर है? तो फिलहाल के लिए सारी चीज़ों को समझने के लिए वीडियो के एंड तक रहिएगा ताकि सारी चीज़ें आपको समझ में आ जाए और कोई प्रॉब्लम आपकी रह ना जाए, कोई डाउट आपका ना रह जाए वैकेंसी के रिलेटेड जो भी आपकी सीट्स खाली हैं उनसे रिलेटेड। तो देखिए यहाँ पर आज ही एक लिस्ट जारी हुई है और देखिए अगर आप इसे डाउनलोड भी करना चाहते हो तो आपकी ऑफिशियल वेबसाइट पे है, जब आप Transfer Process के लिए यहाँ पर अप्लाई करोगे तो वहाँ पर आपको ये देखने के लिए मिल जाएगी, अदरवाइज आपको टेलीग्राम से ही इसे डाउनलोड करना होगा। तो देखिए जो आपकी वैकेंसी लिस्ट है इससे आप आइडिया लगा सकते हो कि आपकी जो सेकेंड काउंसलिंग होगी उसके अंदर आपको यहाँ पर Admission मिलेगा या फिर नहीं मिलेगा। सबसे पहले तो जब ट्रांसफ़र हो जाएगा उसके बाद भी आपकी एक लिस्ट आने के चांसेस हैं कि जब बच्चे जो हैं ट्रांसफ़र करवा लेंगे उसके बाद आपकी कितनी सीट्स बच रही हैं, तो उसके अकॉर्डिंग आपका जो सेकेंड राउंड है, सेकेंड काउंसलिंग में आपका जो कॉलेज है वो यहाँ पर क्या होगा, आपको अलॉट होगा। लेकिन अभी क्या है, जो ट्रांसफ़र बच्चे लिए हैं उन्हें किस तरह से आइडिया लगा सकते हैं या, या बाकी जो अदर स्टूडेंट्स हैं वो भी किस तरह से पता लगाएंगे कि यहाँ पर कितनी सीट्स हैं। देखिए सबसे पहले आपका यहाँ पर क्या है, थोड़ा सा जूम कर देती हूँ क्योंकि जो आपकी पीडीएफ है वो काफ़ी लेंदी है आपकी। तो देखिए सबसे पहले जो आपका है वो है एनएसटीआई चेन्नई। चेन्नई के अंदर फर्स्ट जो ट्रेड रही है वो आपकी प्लम्बर है। यहाँ पर 28 जनरल सीट थी जिसके अंदर 23 स्टूडेंट्स ने पार्टिसिपेट किया और 5 आपकी यहाँ पर अभी भी वैकेंट है। इसी तरह आपकी गर्ल्स में, गर्ल्स की थोड़ा कम रहता है प्लम्बर में, क्योंकि देखिए बहुत सारी गर्ल्स जो होती हैं वो ज़्यादातर स्विंग, फैशन टेक्नोलॉजी या फिर आपका कॉस्मो के अंदर ज़्यादा पार्टिसिपेट करती है, इसलिए अभी तक किसी ने भी Admission नहीं लिया और आपकी जो वैकेंसी वो अभी तक 12 वहाँ पर सीट्स ओपन है। इसी तरह से आप एनएसटीआई भुवनेश्वर के लिए देख लेंगे कि इलेक्ट्रीशियन के लिए आपकी कितनी सीट्स हैं यहाँ पर।
और यहाँ पर कितनी आपकी रह रही हैं। फिर उसके बाद हम यहाँ पर कंप्यूटर सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन के लिए बात करते हैं एनएसटीआई जोधपुर के अंदर कि आपकी जनरल सीट थी, लेकिन चार एडमिशन हुए, अभी भी थ्री सीट्स आपकी बच रही हैं। तो जिन स्टूडेंट्स ने यहाँ पर ट्रांसफ़र के लिए अप्लाई किया होगा, उन्हें चांसेस हैं कि वहाँ पर क्या है कि सीट मिल जाएगी। तो कोशिश है और विशेष यही है कि आपकी जो भी फ़र्स्ट चॉइस है, वहाँ पर आपको कॉलेज मिल जाए तो आप अपने फेवरेट कॉलेज या फिर जो अपने घर के नियरेस्ट है, उससे वहाँ पर अपना जो CITS है, उसे ही वहाँ पर कंप्लीट कर सके। देखिए, एक रिक्वेस्ट मेरी और भी है कि जिन स्टूडेंट्स को अगर कहीं थोड़ा सा दूर भी मिला है कॉलेज, अगर वो वहाँ पर जा सकते हैं, अगर जाने की मतलब थोड़ा सा ट्राई कर सकते हैं अगर जाने का तो आप जा सकते हैं। और क्या है कि वहाँ से अपना CITS course complete कर सकते हैं। मैंने पहले भी कहा और अब भी मैं इस चीज़ को कह रही हूँ कि देखिए, स्टडी सब जगह सेम ही होती है आपकी, लगभग थोड़ा बहुत फैकल्टी का डिफरेंस आता है, अदरवाइज आपका क्या है कि खुद से ही आपको CITS के अंदर पढ़ना पड़ेगा। तो अगर कहीं दूर भी मिल रहा है तो आप एक बार कर लीजिए, क्योंकि CITS क्या है आपका यहाँ पर जितनी भी वैकेंसीज आपकी आती हैं आईटीआई इंस्ट्रक्टर की, उसके अंदर आपका कंपलसरी हो चुका है। तो ज़रूरी है कि आप अपना CITS करें, क्योंकि आगे जो क्या है आपका कंपटीशन टफ ही होने वाला है, ठीक है। बाकी सीट आप यहाँ पर खुद देख लेंगे, क्योंकि ये पीडीएफ बहुत बड़ा है, हर चीज़ डिस्क्राइब करना ये पॉसिबल नहीं है और वीडियो इतना लेंदी कोई यहाँ पर देखना भी नहीं चाहता। इनफैक्ट जो स्टूडेंट्स यहाँ पर जो पर्पस के लिए वीडियो बनती है वही उसी के कमेंट्स में पूछ रहे होते हैं आंसर्स। देखिए, मैं बार बार यही कहती हूँ कि पहले आप वीडियो पूरा देखिए, स्किप करके देखना चाहते हैं आप टू एक्स स्पीड में देख लो, अगर आप पूरी नहीं देख टाइम कम है आपके पास, पूरी नहीं देख सकते हो तो टू एक्स स्पीड पे आप क्या कर सकते हो, वीडियो को चला के देख सकते हो। एटलीस्ट आपको ये तो पता चलेगा कि इस वीडियो में क्या बताया गया है। हो सकता है जो कमेंट्स आप कर रहे हो वो सारे के सारे कमेंट्स आपके कवर किए जा चुके हों। तो एक बार वीडियो ज़रूर देखा करिए ताकि कुछ इन्फॉर्मेशन आपको मिले। कोई भी वीडियो यहाँ पर वेस्ट नहीं होता आपका, हर वीडियो से कुछ ना कुछ इन्फॉर्मेशन आपका यहाँ पर ज़रूर मिलता है। लेकिन बेसिकली हम यहाँ पर क्या है, देखिए मैं कुछ एनएसटीआई के ऊपर आपका यहाँ पर डिस्कशन ज़रूर करूँगी। जैसे आपका एनएसटीआई देहरादून, तो इसके अंदर आप देखिए इलेक्ट्रीशियन ट्रेड में 28 सीट थी, 21 यहाँ पर क्या है कि स्टूडेंट्स ने यहाँ पर पार्टिसिपेट कर लिया है और सेवन सीट्स अभी भी बाकी हैं। तो ट्रांसफ़र राउंड के बाद भी आपकी सीट खाली हो सकती है, क्योंकि जो बच्चे ट्रांसफ़र चाहते हैं वो इधर उधर अपना ट्रांसफ़र करवा के क्या करेंगे, वो सीट वहाँ से बैक एंड हो जाएँगे। एनएसटीआई कानपुर के लिए हम देख लेते हैं कि यहाँ पर क्या पोजीशन है अपनी सीट्स के लिए। तो देखिए एनएसटीआई कानपुर की अगर हम बात करें तो कंप्यूटर सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन चौदह सीट थी आपकी जनरल के अंदर, तेरह सीट ऑलरेडी फुल हो चुकी है और सिर्फ आपकी क्या है एक सीट अभी यहाँ पर बची हुई है। इसी तरह से आपका गर्ल्स के लिए देखिए छः सीट थी तो छः की छः पूरी आपकी यहाँ पर फेल हैं। तो इस तरह से आप पूरा का पूरा जितना ये है वो पूरा चेक करेंगे। एक कॉपी पेन लेके ज़रूर बैठा करिए ताकि आप नोट कर पाएँ। एटलीस्ट नोट करेंगे तो आपको एक आइडिया मिल जाएगा कि इतनी इतनी सीट्स आपकी यहाँ पर बची। देखिए इस बार क्या हुआ है कि ऑल इंडिया रैंकिंग पे आपका यहाँ पर एडमिशन हुआ है, तो एडमिशन सिर्फ उन बच्चों को ही मिल पाया है कम मार्क्स होते हुए भी, जिन्होंने यहाँ पर क्या है कि काउंसलिंग ढंग सही तरीके से की। एक एग्जांपल देती हूँ, कानपुर की एक लड़की है, ठीक है, उसके यहाँ पर 63 मार्क्स थे, लेकिन फिर भी उसको क्या है नेक्स्ट कानपुर के अंदर एडमिशन मिल गया। और कुछ स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिनके 70 प्लस मार्क्स हैं, लेकिन उन्हें यहाँ पर एडमिशन नहीं मिला है। तो यही क्या है कि चॉइस करने के ऊपर डिपेंड करता है कि आपने किस तरह से चॉइस किया हुआ था, किस तरह से काउंसलिंग प्रोसेस को यहाँ पर समझा है और यहाँ पर किस तरह से अपनी काउंसलिंग करवाई है। उसने क्या किया था, सिर्फ एक ही कॉलेज यहाँ पर पुटअप किया था और उसको यहाँ पर आज की डेट में आपका प्रोविजनल एडमिशन, फाइनल एडमिशन, जो भी चीज़ें हैं वो प्रोसेस कंप्लीट होने को। तो आप भी देख सकते हैं कि अगर काउंसलिंग अगर आपने ढंग से की होगी तो आपको कोई ना कोई कॉलेज यहाँ पर अलॉट हो चुका होगा। क्लियर है? तो इस तरह से आप पूरी की पूरी लिस्ट देखिए। उसके बाद अगर आपको कोई डाउट रहता है, जैसे लखनऊ I T O T के लिए अगर आपको कोई डाउट है कि यहाँ पर कितनी सीट्स हैं या फिर कितने परसेंट चांसेस हैं, तो देखिए मैं एक चीज़ और भी क्लियर कर दूँ। एक स्टूडेंट और है मेरा जिसने मुझे पर्सनली मैसेज किया, उसको क्या है कि I T O T मिला हुआ है, लेकिन उसे क्या कराना है, ट्रांसफ़र करवाना है लखनऊ के अंदर। तो यहाँ पर सीट कितनी दिखा रहा है आपकी, छः, और यहाँ पर क्या है कि जनरल के लिए अगर हम देखें तो इलेवन सीट, ठीक है। तो आपका क्या है कि सिर्फ तीन सीट है। अब उसका क्वेश्चन क्या था, क्वेरी ये थी कि क्या उसके चांसेस हैं यहाँ पर सीट मिलने के। तो देखिए कुछ चांसेस है, अगर बहुत सारे स्टूडेंट्स ने यहाँ पर ट्रांसफ़र के लिए अप्लाई नहीं किया होगा या फिर बहुत सारे स्टूडेंट्स की जो चॉइस है सी एस ए के लिए वो आपकी I T O T Lucknow नहीं भी हो सकती, तो क्या है चांसेस हैं कि उसे यहाँ पर सीट मिल जाएगी। तो इसी तरह से आप भी देखिए, अगर आपके कोई डाउट रहते हैं तो कमेंट सेक्शन में लिखिए। ज़्यादा यहाँ पर वीडियो लेंदी नहीं करूँगी, इतना ही काफ़ी है। और पीडीएफ पूरा यहाँ पर डिस्कस करना या फिर सारी चीज़ें एक एक करके बताना, तो इसका मतलब ये यहाँ पर क्या है कि एक से डेढ़ घंटे अपने क्या है वेस्ट करना, ठीक है। तो इससे अच्छा आप देखिए, अगर कोई डाउट रहता है तो कमेंट सेक्शन में लिखिए, आप स्क्रीनशॉट भेज सकते हो आपका टेलीग्राम ग्रुप पर भी, या फिर मुझे डायरेक्टली इंस्टाग्राम पर भी आप मैसेज कर सकते हो। और कल संडे है तो मैं कोशिश करूँगी कि जितने भी आपके कमेंट्स हैं, जितने भी आपके क्वेरीज हैं, उन्हें यहाँ पर क्लियर कर पाऊँ। क्लियर है सारी चीज़ें। तो वीडियो अगर इन्फॉर्मेटिव लगा हो, अगर आपको लगता है कि Techno Lore से आपको कोई भी इन्फॉर्मेशन मिलती है, राइट इन्फॉर्मेशन मिलती और टाइम टू टाइम इन्फॉर्मेशन मिलती, तो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और बेल आइकन को कर दीजिएगा प्रेस, ताकि इसी तरह की नोटिफिकेशन वाली वीडियो आपको मिलती रहे और आपकी कोई भी यहाँ पर क्या है इन्फॉर्मेशन मिस ना हो। बाकी हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ, नए अपडेशन के साथ। तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखिए। Bye bye, take care.